अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मोहम्मद काशिफ अर्रहमान फार्मासिस्ट और आप देख रहे हैं pharmacistclinic चैनल। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो कर लें। फिर आज के न्यू टॉपिक न्यू मेडिसिन पर बात करते हैं।
फेबक्सोस्टाट एक दवा है जो दायमी गाउट के इलाज में इस्तेमाल होती है। जोड़ों में यूरिक एसिड क्रिस्टल के जमा होने की वजह से आर्थराइटिस की एक शक्ल है। ये अद्वियात की एक क्लास से ताल्लुक़ रखती है जिसे ज़ांथिन ऑक्सीडेज इनहिबिटर्स कहते हैं। फेबक्सोस्टाट के बारे में कुछ अहम निकात ये हैं। एक, अमल का तरीक़ाकार। फेबक्सोस्टाट एंजाइम ज़ांथिन ऑक्सीडेज को रोककर काम करता है, जो ज़ांथिन को यूरिक एसिड में तब्दील करने का ज़िम्मेदार है। इस एंजाइम को ब्लॉक करके ये यूरिक एसिड की पैदावार को कम करता है। इस तरह खून में यूरिक एसिड की सतह को कम करता है और जोड़ों में यूरिक एसिड क्रिस्टल बनने से रोकता है। दो, इशारे। फेबक्सोस्टाट बुनियादी तौर पर दायमी गाउट के इंतज़ाम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये हालत जोड़ों के शदीद दर्द, सोजिश और सूजन की बार बार आने वाली अक़सात की खुसूसियत है। ये सीरम यूरिक एसिड की सतह को कम करने और गाउट हमलों की तदुद और शिद्दत को कम करने के लिए तजवीज़ किया जाता है। तीन, खुराक। फेबक्सोस्टाट की तजवीज़ करदा इब्तिदाई खुराक आमतौर पर रोज़ाना एक बार चालीस मिलीग्राम है, जिसे यूरिक एसिड की मतलूबा सतह हासिल न होने की सूरत में रोज़ाना एक बार उसी मिलीग्राम तक बढ़ाया जा सकता है। खुराक को मरीज़ के इनफिरादी अवामिल की बुनियाद पर एडजस्ट करने की ज़रूरत हो सकती है, जैसे कि गुर्दे के काम। चार, निगरानी। फेबक्सोस्टाट के साथ इलाज के दौरान सीरम यूरिक एसिड की सतह की बाकायदा निगरानी ज़रूरी है ताकि यूरिक एसिड की सतह पर मुनासिब कंट्रोल को यकीनी बनाया जा सके। हदफ यूरिक एसिड की सतह आमतौर पर छः मिलीग्राम डीएल से कम होती है। पाँच, ज़िमनी असरात। फेबक्सोस्टाट के आम ज़िमनी असरात में जिगर के अफ़ाल में ख़राबियाँ, मतली, ददूरा, जोड़ों का दर्द और सरदर्द शामिल हो सकते हैं। नायाब लेकिन संगीन ज़िमनी असरात में शदीद एलर्जिक रद्दअमल, क़ल्बी वाक़ियात, जिगर का जहरीलापन और स्टीवंस जॉनसन सिंड्रोम शामिल हो सकते हैं। छः, एहतियाती तदाबीर और तज़ादात। फेबक्सोस्टाट को पहले से मौजूद जिगर की बीमारी या गर्दों की खराबी वाले मरीज़ों में एहतियात के साथ इस्तेमाल किया जाना चाहिए। ये इन मरीज़ों में मुतज़ाद है जिनकी दवाई पर शदीद हसासियत के रद्दअमल की तारीख है। सात, मंशियात का ताअमुल। फेबक्सोस्टाट बाज़ दवाओं के साथ ताअमुल कर सकता है, बशमूल एज़ाथायोप्रिन, मकाप्टोपुरिन, थियोफाइलिन और वारफरिन। ये ज़रूरी है कि अपने हेल्थ केयर फराहम कुनिंदा को इन तमाम अद्वियात के बारे में मुत्तला करें जो आप मंशियात के मुमकिन ताअमुल से बचने के लिए ले रहे हैं।
ये नोट करना ज़रूरी है कि ये मालूमात मुकम्मल नहीं है और आपको हमेशा सेहत की देखभाल करने वाले पेशावर से मशवरा करना चाहिए या मुकम्मल तफसीलात के लिए दो अंक की तजवीज़ करदा मालूमात को पढ़ना चाहिए, बशमूल फेबक्सोस्टाट के इस्तेमाल से मुंसलिक मुमकिन ख़तरात और फ़वाइद।